नमस्कार सुलक्ता सवाल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सबाशाहिच शेग उद्दफ ठाकरे के बाद अब शरत पवार की पार्टी एंसीबी को जटका लगा है जिस तरह उद्दफ को शिवसेना का नाम निशान छीना है ठीक उसी तरह शरत पवार के हातों से एंसीपी फिसलने वाली है क्योंकि अब चुनाव आयोग ने शरत पवार की एंसीपी को लेकर बड़ा फैसला सुना दिया ऐसा फैसला कि पीम की रेस में विपक्ष को एक जूट करने की प्लैनिंग में लगे हुए शरत पवार की हालर खराब हो गई है इस खबर से महारास्ट्र में हरकब मच गया है जिससे पार्टी पर तमाम सवाल सुलग रहे है चुनाव आयोग ने क्यों लिया एंसीपी पर एक्षन? क्या एंसीपी से छिनेगा रास्ट्र पार्टी का दर्जा? क्या उद्धव की तरह बर्बाद हो गई शरत पवार? क्या चुनाव से पहले हार गया विपक्ष? आगे धमाकेदार ट्विस पर खुलासा करें उससे पहले कैसे एंसीपी को जटका लगा है? चलिए बताते हैं दरसल चुनाव आयोग एंसीपी का रास्ट्रे पार्टी का दर्जा चीन रही है भारतिय कम्यूनिस पार्टी और ममता बैनरजी की त्रीनमूल कॉंग्रेस भी रास्ट्रे पार्टी के लिए अवश्यक शर्तों की पूर्ती नहीं कर रही लेकिन फिर भी कापी वक्ष से चुनाव आयोग ने लचीली भूमिका अपनाते हुए उनका रास्ट्रे पार्टी का दर्जा कायम रखा एंसीपी का दर्जा चीनने की कारवाई 2019 के आम चुनाव के बाद ही शुरू कर दी गई थी 9 अक्टूबर 2019 को इस मामले पर अंतिम सुनवाई हुई थी 14 दिसंबर 2021 को सुनवाई की तारीख पर एंसीपी का कोई प्रतिनिधी नहीं पहुचा पार्टी ने 20 मार्ज 2022 तक का समय मांगा था जिसके बाद एंसीपी के प्रतिनिधी को चुनाव आयोग मुख्याले तलब किया गया था 1961 में बने आयोग के नियम के मुताबिक राष्ट्रे दर्जा देने के बारे में बहुत स्पस्ट है ऐसे में नियमों का कराई से पालन किया जाए तो पार्टी के लिए राष्ट्रे दर्जा बचाना आसान नहीं होगा अगर राष्ट्रे पार्टी की मान्यता रद होती है तो एंसीपी को दिल्ली में मिला पार्टी ओफिस गवाना पर सकता है रास्ट्रे पार्टी होने के नाते EVM मशीन पर उसके उमिद्वारों के नाम शुरुवात से क्रम में नजर नहीं आएंगे तो किस स्थिती में पार्टी को रास्ट्रे पार्टी का दर्जा मिलता है चलिए बताते हैं किसी राजनीतिक दल को राश्ट्रे पार्टी के रूप में मान्यता तब दी जाती है जब उसके उमिद्वार लोग सभा या विधान सभा चुनाओं में चार या अधिक राजियों में कम से कम 6 पिसदी बोट हासिल करते हैं इसके अलावा पार्टी को कम से कम 4 लोग सभा सीट जहां उसे राजि की पार्टी के रूप में मानित अप्राप्त है जैसे ही एंसीपी सिर्फ महरास्ट्र में ही चुनाओं चिन का इस्तमाल कर सकती है चुनाओं आयोग ने 2016 में राश्ट्रे पार्टी के स्थिति की समिक्षा के लिए नियमों में संशोधन किया था जिसके त समिक्षा 5 के बजाए हर 10 सान में होती है तो राश्ट्रे दर्जे के फाइदे क्या है ये भी जान लीजे जैसे ही हमने पहले भी बताया कि उन्हें सभी राजियों में एक जैसा चुनाओं चिन मिलता है साथ ही नई दिल्ली में एक पार्टी दफ्तर के लिए जगा मिलती है सर्वजनिक टीवी चैनल उपर चुनाओं के दोरान फ्री में अपनी बात रखने का समय मिलता है हाला कि सिंबल ओरडर 1968 के तहर एक पार्टी के राश्ट्रे दर्जा खूने पर देश भर में समान चुनाओं चिन का उपियोग करके चुनाओं लड़ने का अधिकार नहीं है कम मिलता है राश्ट्रे दर्जा चलिए ये भी बताते हैं दरसल किसी राजनितिक दल को राश्ट्रे पार्टी के रूप में मानेता तब दी जाती है जब उसके उमिद्वाल लोकसभा या विधानसभा चुनाओं में चार या अधिक राज्यों में कम से कम 6 पीस दी बोट ह हासिल करते हैं इसके अलावा पार्टी को कम से कम 4 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करनी होती है अगर नसीपी का ये किसी अन्यप आटी का राश्ट्रे दर्जा चीना जाता है तो उस स्थिती में पार्टी अपने चुनाओ चिन का स्थमाल केवल उन राज्यों में कर सकेगी जहां उसे राजिकी पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त है। चुनाओ आयोग ने 2016 में राष्ट्रे पार्टी के स्थिति के समिक्षा के लिए नियमों में संशोधन किया था। जिसके तहर समिक्षा 5 के बजाए हर 10 साल में होती है। तो ऐसे में अगर शरत पार्टी का राष्ट्रे दर्जा छीना जाता है तो लोग सभाचुनाओ से पहले उनके लिए ये बहुत बड़ा जटका होगा। क्योंकि एक तरफ तो शरत पार पीम मोदी को खिलाफ कुनबा जोडने में लगे हुए हैं। कभी ममता के साथ बैठ कर रन्नीती बनाते हैं तो कभी दूसरे विपक्षी दलो को जोडने की कोशिश कर रहे हैं। अब तो शरत पार ने अपने घर पर विपक्षी नेताओं की बैठक भी बुलाई ही जहां लोग सभा चुनाओं के लिए रन्नीती बनाई जाएगी। साथ ही चुनाओं से पहले ही इवियम मशीन के मुद्दे पर विपक्ष कैसे बवाल करेगा इसको लेकर भी बादचीत होगी। इसलिए ही शरत पावार ने राज्यस सभा में विपक्षी दलो के प्लोडनेताओं को एक बैठक के लिए आमंत्रित किया है। बकाइदा इसके लिए शरत पावार ने एक पत्र लिखा है जिसमें उन्होंने कहा है कि वो उन सभी राज्यतिक दलों की बैठक बुलाने का प्रस्ताओं रखते हैं जिन्होंने इवियम की प्रभाव कारिता पर संदे है। तो ये विपक्ष की ओर से मोधी सरकार को तक्कर देने के लिए न पवार को रन्नीती बनाने से पहले ही जटका मिल गया है। चुनाओ आयोग अब पवार के होश उड़ा देने वाला फैसला सुनाने वाला है। अगहारी गैंग के उद्धग ठाकरे तो पहले ही डूप चुकित लेकिन अब पवार की भी उल्टी गिंती शुरू हो गई लोग सभा चुनाओ में शरत पवार चले थे राश्ट्रे स्थर पर बीजेपी को टक कर देने लेकिन खुद राज अस्थर पर भी अपने आपको सम्हाल नहीं पा रहे हैं। चुनाओ आयोग के धमाकेदार फैसले ने एंसीपी में बवाल खड़ा कर दिया है। ये फैसला ऐसे वक्त पर आया है। जब महाविकास अघारी पहले ही बरबादी की रहा पर है। कॉंग्रेस अकेले चुनाओ लड़ने का मन बना चुकी है। उद्दव ठाकरे कहीं के बचे नहीं है। ऐसे में शरत पवार की रननीती भी मिट्टी में मिल गई है। शरत पवार के साथ साथ तलवार ममता बैनरजी की टी-म-सी और मायावती की बी-एस-पी पर भी लटक रही है। क्यूंकि बी-एस-पी भी हात्मी की रहा पर खड़ी है। वही ममता बैनरजी की पार्टी पर भी काल मढड़ा रहा है। ये वो लोग हैं जो पी-म मोदी को मात देने के लिए से आगे आकर अपने आपको चमका रहे हैं। विपक्षी नेताओ का जमावरा लगा रहे हैं। ममता भी अपने आपको विपक्ष की पी-म उमिद्वार के तोर पर आगे कर रही है। ममता ने तो सीधे तोर पर कॉंग्रेस से पंगा भी ले लिया है। हाल ही में उन्होंने राहुल गांधी को विपक्ष का PM उमिद्वार मानने से मना कर दिया है और कहा कि राहुल गांधी BJP की TRP है तो वहीं कॉंग्रेस ने भी ममता बैनर जी को BJP का एजेंट बता दिया कुल मिला कर विपक्ष आपस में ही इतना उलज गया है कि मोदी को मात देने से पहले आपसी लड़ाई ही खत्म नहीं हो रही है और अब चुनाओ आयोग भी लोगों पर एक्षन के लिए तयार है जिससे शरत पवार और ममता बैनर जी के होश ठिकाने लग गए है तो लगता स झार ऑज्च के विए्या खत्म स्यूμ को रसाष दोष्या आपस्पूं कर दोप श्रानमा प्रॉणा नहीं है उमनीच के विए खत्ष में दिकाने लोगता है की अीमा माला है भी टाहीं है ओन ध्वार छोचिक्ष उल एक्ष मेंने खेक्स्वारा कॉप झ다 delicate दिकाने उंस फ